हेलो फ्रेंड्स एंड नमस्ते, आप सभी का मेरे चैनल में स्वागत है। फ्रेंड्स, कल थदड़ी है तो यह थदड़ी हम सिंधी लोग मनाते हैं और थदड़ी के एक दिन पहले हम खाना बनाकर रखते हैं और अगले दिन हम पूरा दिन वह ठंडा खाना खाते हैं। आप इसे बासी खाना भी कह सकते हैं। थदड़ी वाले दिन हम गैस नहीं जलाते फ्रेंड, हमें पूरा ठंडा खाना ही खाना होता है तीनों टाइम। तो आप देख सकते हैं हम उसी की तैयारी कर रहे हैं। ये मेरी देवरानी है, हम दोनों मिलकर थदड़ी का खाना बना रहे हैं। फ्रेंड्स, थदड़ी में वैसे तो जो आपका मन करे वो बना सकते हो, जो जिसको जो चाहे वो बना सकता है, लेकिन इसकी सबसे मेन चीज़ होती है यह मीठी कोकी, जिसका आटा मैं नीचे बैठकर गूँथ रही थी। फ्रेंड्स, ये गेहूं के आटे से बनती है। गेहूं के आटे में मोयन डालकर और गुड़ का पानी डालकर इसका एक सूखा डो तैयार किया जाता है और लो टू मीडियम फ्लेम में इसे पकाया जाता है। इसकी मोटी मीठी रोटी बनाई जाती है फ्रेंड्स, और यह बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है। और इसे हम माता के मंदिर में भी चढ़ा के आते हैं, शीतला माता जी के मंदिर में। और इसकी पूजा घर पे भी होती है फ्रेंड्स, थदड़ी की पूजा। तो मैं आपको कल बताऊंगी फ्रेंड्स कि मैंने थदड़ी में क्या-क्या बनाया है। वैसे तो मैंने बहुत कुछ बनाया है, मैं आपको सभी नहीं दिखा पाऊँगी फ्रेंड्स, बट आपको मैं कल ज़रूर दिखाऊंगी। देखिए, मैंने मीठी कोकी पूरी बना ली है। अब मेरी देवरानी बेसन की कोकी बना रही है, जिसे हम बेसनी भी कहते हैं। और इधर से सब्जी चाय वगैरह बन रही है। और देखिए, बनाते बनाते शाम हो चुकी है। अभी हमारी बेसनी बन रही है और मैंने इमली की खट्टी मीठी चटनी भी बनाई है इधर एक साइड से। आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिएगा। और हम दोनों देरानी जेठानी की जोड़ी आप लोगों को कैसे लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा फ्रेंड्स। तो आप लोग कौन-कौन थदड़ी करता है मुझे बता दीजिएगा, मुझे भी पता चले कि कौन-कौन सिंधी भाई बहन है जो मेरी वीडियो को देखते हैं। Thanks for watching, bye bye.